मुबाइल पर आने वाले मैसेजों से हो जाएं सावधान, सोशल मीडिया पर ठगी का एक नया तरीका देखने को सामने आया है इस समंदी जानकारी देते हुए राजकुमा ने बताया कि उन्हें किसे मुबाइल नंबर से मैसेज आया कि आपने अपना बिजली का बिल नहीं दिया जल्दी ही बिजली का बिल जमा करवाओ, नहीं तो तुम्हारा मीटर काट दिया जाएगा जिसके बाद उसने दूसरे ही दिन डरते हुए 100 रुपे ट्रांसफर कर दिये पर जब उसने अपने खाते में पैसे ट्रांसफर किये तो उसके बाद उसके खाते से 10,000 रुपेया निकल गया उसने कहा कि उसके साथ किसी ने ठगी की है जिसके शिकायत के लिए उन्होंने साइबर कराइम द्वारा जारी नंबर पर कंप्लेंट पाने की भी कोशिश की जारी तो एक लिए तो पराना बिल जारा ऐड़ा जड़ा दो एकी दा सरकार ने माफ की ते ओए विए उन्हों करता है करता है उस तो बात मेरे जिन्ने पैसे सिए प्राइब काउंड देगे घाने मेरा सारा एकरबी आओट गया चार सो इतोड गए ताइच नी तुसी पहला था तुछा तुछा बेला खड़ा सका जी पर अच्छा तुसी ओधे पलेखे ले पीचे तुसी दिगें तुछा है और कि पर एक यह हमाप कि तो नहीं हो कि मिरे पईसे पड़ाई आप डेट कर देन एया कि आपूड आपडेट करदेने हो क्या एक है तो नहीं आपड़ाया जोगा थान मेरे गाउन देवे ते ज़ला दासी या रपी आसी नाड़ी उसे वरी एकको दम साथी के राती दूसी किने बेखॉल किती नहूं? मैं राती नहूं तकरीवन कोई साटे आठ नो मजे के थे साटे आठ नो मजे थे पूर पिक का लिया नहीं पिक नहीं किता सेरे इनने पिकड़ी किता उसको बाद जड़े नमबर थे मैं फोन में बड़ सा पाया तो थे लेडिस फोन रही है जैसे दिद्धा कोई विहार जा यूपी दी है मैं फोन काड़ दिया उसके निचे एक नमबर और दिया हुआ है भी जहां से पिस पे आप कंटेक्ट कीजिए मैंने सुबह उससे उस पे कंटेक्ट किया तो उन्हें मुझे सारा वेरवा बताया भी ऐसे करके आप इसे में फोर्पिया जमा कराएं फिर असके बाद आपका जो नया बिल अपडेड होगा आप तो बेल किया जाएगा मैंने अपनी डब्री कार्ण से सोर गिया जमा करा दिया उसके बाद उसी नंबर से मेरे जितने अकाउंट में पैसे थे वो सारे उड़े कौन की प्रशासंदों की मांग कर रहे हैं मैं प्रशासंदों ही मांग कर गड़ा की विचारा दिन रात एक करके जॉब करके पांचे हीर्फ मीनिते हैं